वेलकम दोस्तों आज की वीडियों हम पढ़ने वाले टाइप लेटरल्स क्या होते हैं तो जैसे कि हम कोई वैरिवल बनाते हैं उसमें हम नॉर्मली डिफाइन करते हैं कि टाइप होने चाहिए श्ट्रिंग होने चाहिए अब उसमें क्या है आपको यह बताना है जैसे मानलो लेट वेकल टाइप हो गया अब हमें यह बताना है कि मेंपा जो वेकल टाइप है उसमें नॉर्मली यह चाहिए तो यह चीज हम पहले से इसमें बता सकते हैं ठीक है अब इमाननो यह हो गया कि यह इन दोनों में से उसके value आनी चाहिए और अभी मैं इसमें assign कर देता हूँ car और मैं यहाँ पर console करवाता हूँ vehicle type तो vehicle type होगी car अब मैं मालो इसकी जो value है इसको change कर देता हूँ यहाँ पर कि अब उसके अंदर आ गया उसमें bike तो value होगी bike अब मालो मैं उसकी जो value है bike उसको फिर से change करके इसको करना चाहरा हूँ मैं truck करना चाहरा हूँ तो इसने बता दिया कि भाई नहीं कर सकते आप truck क्योंकि यहाँ जो permission है वो car bike के बिल car or bike की है truck डालना है तो truck बढ़ाना पड़ेगा आपको उसको permission देनी पड़ेगी यह truck भी डाल सकता है इसमें तो यह आ गया है इसके अलावा मालनों कुछ और डाल रहा है scooter डाल रहा है तो same वही मतलब इन तीन चीजों के अलावा वह और नहीं डाल सकता है scooter हो गया ठीक है यह तो हो गया normal variable के बात है अब same function होता है तो उसमें भी हम यह चाहिए यूज कर सकते है जैसे अभी इसको मैं कर देता हूँ comment और यहां पर मैं function मनाता हूँ function का नाप रखते है get vehicle info अब यहां से कोई भी type डालता है vehicle का vehicle का vehicle का कोई भी type डालेगा तो वो क्या होना चाहिए same वो या तो car होना चाहिए या फिर bike होना चाहिए किवल अभी दू मैं कर देता हूँ यहां पर और return में मैं यहां से करवा दूना हूँ vehicle type अब मैं इसको call करता हूँ console भी करवा लेता हूँ साथ के साथ यह function call करा इसके अंदर parameter डाली मैंने car yes car आ गया यहां पर दे रखा नहीं yes अब इसके अंदर में डाल देता हूँ bike bike भी आ गया अब इसके अंदर मानलों मैं डालता हूँ truck तो error दे दिया क्योंकि यहां हमने बता दिया उसको वाई इसके पास car bike बशी कि इन दोनों चीजों में से होना चाहिए तीसरा एड करना है तो आप यहां पर वह condition लगा सकते हो कि यहां पर आपका जो है ट्रक भी आने वाला है तो कोई error नहीं आएगा ठीक है तो यह होते हैं type script के अंदर hopefully आपको समझ आगे होंगे ठीक है आज की वीडियो में यह है thank you